नमस्कार, आप देख रहे हैं नवभारत टाइम्स ऑनलाइन और मैं हूं आपके साथ हिमांशु तिवारी। इस वक्त हम लोग medinipur vidhan sabha के बालीजुड़ी नाम के गांव में हैं। यहां पर मैं अपने सहयोगी विश्व गौरव से कहूंगा कि यहां पर ये कच्चा मकान दिखाएं, इस गांव में कितना विकास हुआ है। mamata banerjee की सरकार दावे करती है कि यहाँ पर विकास हुआ है, लेकिन विकास कितना अधूरा है यहाँ का, उसकी तस्वीरें नवभारत टाइम्स ऑनलाइन आपको सीधे दिखा रहा है। कच्चे मकान हैं, इसके साथ साथ पानी की व्यवस्था नहीं है। यहाँ के स्थानीय लोगों को पानी लेने के लिए तकरीबन एक किलोमीटर की दूरी तय करनी पड़ती है। इसके साथ ही आ, हमारे स्थानीय पत्रकार शिशिर जी यहाँ पर मौजूद हैं। शिशिर जी ने यहाँ के स्थानीय लोगों से जानने की कोशिश की है। तो शिशिर जी, इन लोगों को क्या क्या सुविधाएं मिली हैं, क्या क्या सुविधाएं नहीं मिली हैं?
ये जो फैमिली से हम लोग बातचीत किए तो इसका नाम है गंगा साथ और उसका हस्बैंड का नाम है चंडी साथ।
हम्म हम्म हम्म
तो ये ये लोग बोले यहाँ पर पानी का बहुत ही प्रॉब्लम है।
हम्म
तो ये जो विधानसभा है ये मिदनापुर में पड़ती है और जो ब्लॉक है वो शालबनी में है।
हम्म हम्म
तो ये medinipur टाउन से सिर्फ और सिर्फ 15 किलोमीटर के अंदर ही अंदर है।
हम्म
लेकिन आप हम आप भी देखें इस लोगों को पानी नहीं मिला, कच्चा मकान है इसका।
हम्म हम्म
तो ये तो सवाल उठता है इतने दिन बाद भी क्यों ये इस बेसिक जो नीड इसका है वो नहीं मिला।
हम्म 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 अच्छा, सरकारी सुविधाएं इन लोगों को क्या क्या मिली हैं, जैसे आप अभी बात कर रहे थे?
हाँ हाँ, इस लोगों को खाद्य साथी जो गवर्नमेंट का स्कीम है फूड का रेशन का वो मिला है।
हम्म हम्म हम्म
इसके खिलाफ इसके सिवाय और कुछ भी नहीं मिला।
मतलब जो अन्य चीजें हैं वो इनको कुछ भी हम्म
नहीं, बहुत कुछ भी नहीं मिला। और ये जो उसका माता है उसको विधवा भत्ता मिलता है, लेकिन ये दोनों को छोड़कर कुछ भी नहीं मिला।
हम्म हम्म हम्म
और एक सवाल तो उठता ही है, पानी का प्रॉब्लम अभी क्यों है?
हम्म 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 हम्म
जो गांव मिदनापुर टाउन से सिर्फ और सिर्फ पंद्रह किलोमीटर के अंदर ही अंदर है, वहाँ पर पानी का प्रॉब्लम क्यों है?
जी हम्म
तो अभी तो बहुत सारे कैंडिडेट भी यहाँ से होकर गुजरी होंगे, तब भी ये सवाल किसी ने नहीं उठाया।
हम्म हम्म हम्म
तो एक तो ये मुद्दा बांधती ही है। कल इस जगह में इलेक्शन है, फर्स्ट फेज में वेस्ट बंगाल का जो फर्स्ट फेज इलेक्शन है उसमें medinipur आते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो इसका जो वोट आते हैं वोट जाते हैं, लेकिन इसका जो प्रॉब्लम पानी का वो अभी रह चुके हैं।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, यहाँ पर जो चुनाव है, यहाँ पर जो चुनावी टक्कर होने वाली है वो बीजेपी के शामित दास और जून मालिया जो टीएमसी से हैं उनके बीच होने वाली है।
हाँ।
अ, अभी आपने बात की कि जो यहाँ इनके यहाँ के पुरुष थे उन्होंने बताया कि वो राजमिस्त्री का काम करते हैं, उन्हें कितना रुपए यहाँ पे मिलता है उसका एवज में?
हाँ, उसका पर डे का कुछ दस दो सौ सत्तर रुपये मिल जाती है, लेकिन ये मिल जाती है तब भी जब उसके पास काम होता है।
दो सौ सत्तर रुपये। हम्म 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 काम होता है। हाँ।
तो ये बहुत ही कम है, तो ये भी है।
हम्म
और मिदनापुर जो लोकसभा में कल क्षेत्रों में कल चुनाव है तो वहाँ पर कैंडिडेट टीएमसी का है जून मालिया, वो एक बंगाली एक्ट्रेस है।
हम्म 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 हम्म
और शमित दास वो इसी सांगठनिक जिला जो होते हैं, जो मिदनापुर सांगठनिक जिला है बीजेपी का, उसके कार्यकर्ता था, प्रेसिडेंट रह चुका है।
हम्म हम्म जी जी हम्म हम्म
तो 2016 में ए सीट टीएमसी को मिला था, बहुत सी बहुत बहुत सारे लीड थे टीएमसी का।
हम्म हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन जो 2019 में जो लोकसभा चुनाव आया तो बहुत ही सीटों में, बहुत सी बूथों में बीजेपी ने लीड ले लिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये बहुत ही अच्छी तरीके अच्छे इलेक्शन होने वाला है, आज बहुत ही कड़ा मुकाबला होने वाला है।
हम्म। हम्म। कड़ा मुकाबला होने वाला जी।
और ये सवाल तो एक तरफ इलेक्शन है, लेकिन ये बात तो आती है कि इसके पास इस फैमिली में अभी भी बेसिक नीड का प्रॉब्लम हो रहा है।
हम्म। हम्म। जी, थैंक यू शीर्षेंदु। मैं आपको अन्य घरों की भी तस्वीरें दिखा रहा हूँ। हमारे सहयोगी विश्वगौरव आपको लगातार तस्वीरें दिखा रहे हैं, यहाँ की ज़मीनी हकीकत बता रहे हैं हम लोग इन तस्वीरों के ज़रिए। यहाँ पर सभी राजनीतिक दल वोट के लिए आते हैं, लेकिन यहाँ पर विकास की तस्वीर की सच्चाई क्या है, विकास कितना हुआ है, अ, mamata banerjee ने 10 वर्षों की सरकार में कितना विकास किया है, वो आप इन कच्चे मकानों से समझ सकते हैं, इन छप्पर वाले मकानों से समझ सकते हैं। जब बारिश होती होगी तो इनके सामने अलग चुनौती होती होगी। इसके साथ ही इनके पास पानी का संकट भी है और पढ़ाई की भी मुझे यहाँ पर कोई नज़दीकी स्कूल नहीं दिख रहा है। बच्चे यहाँ पर ऐसे ही घरों के बाहर घूम रहे हैं। तो 270 रुपये, महज 270 रुपये मिलते हैं जब वो भी काम मिल जाने के बाद राजमिस्त्री के तौर पर। तो ये है medinipur vidhan sabha की सच्चाई और ऐसे ही ग्राउंड ज़ीरो से रिपोर्ट हम आपको देते रहेंगे। आप जुड़े रहिए नवभारत टाइम्स ऑनलाइन के साथ।